नमस्कार दोस्तों एक बार फिर चलते हैं खबरों की ओर। बरेली से विकास खंड भोजीपुरा के ग्राम गुपलापुर में ग्रामीनों द्वारा कोटेदार नईमा बी पर गल्ला कम देने का आरोप लगाया गया है आपको बताना जरूरी है कि सरकार ने कोरोना के चलते र होजीपुरा के ग्राम गुपलापुर का है यहां के रहने वाले शाहरुक और फारुक खान ने आरोप लगाया कि कोटेदार नईम बानो जिनकी सरकारी सस्ता गल्ला विक्रेता की दुकान है वो अपनी राशन की दुकान कभी कही पर ले जाकर गल्ला बातती है तो कभी गुदामों में गल्ला चुपा कर रखती है और गल्ला बांटते समय उत्भोकताओं के अंगूठे एक दो दिन पहले लगवाती है और एक दो दिन बाद राशनकार धारकों को गल्ला देने से मना करती है कि जितना गल्ला आया था सब बंट गया और बचे हुए गल्ले की का प्रक्रिया पूरी होने के बाद पूरी जानकारी दी जाएगी लेकिन वहां मौझूद ग्रामीनों ने अपनी शिकायत को सही बताया और अपने बयान दर्ज कराए ग्रामीनों की शिकायत पर ऐसा प्रतीत होता है कि कोटा संचालक नईम बानों पर कारवाही होना तै है क्यूंकि जांच में गल्ला कम देने की शिकायत साथ साबित हो रही है अब देखना ये है कि सरकारी सस्ता गल्ला विक्रिता पर किया कार्य वही होती है या नहीं या आपूर्ती निरिक्षक मामले को ऐसे ही निप्टाने का कार्य करेंगे कुतुब उद्दीन अंसारी बयूरो चीफ बरेली की खास रिपोट धन्यवाद क्या नाम आपका? खारुखान. कहा रहते हो? गुबलाबाद. क्या मैटर है आपने कल कोई शिकायत की थी कोटेदार की क्या मैटर साथ? अब जो शरकार ने ये फिरी वाला गल्ला दिया है, कितना गल्ला दे रहा है अपको सिकाइट और लोगों ने भी की, आपको दोतर सके लेई। किया नाम आपका? शारूब कहा रहते हो? लुपला पर अच्छा क्या मेटर है आपके यह कहले यह कोड़ेदार हैं, कहने कोड़ेदार आपके हो? korड़ेदार नहीं मानमे अच्छा, तुन की क्या शीकायत है? अच्छा तो आपने शिकायत की है इनकी तो यह जो जाच अधिकारी सप्लाइ इंस्पेक्टर आए थे रोने क्या स्वासन दिया आपको लिखके लेगा है दियान घढ़ एको आपको लिग वेगा है वेज में है ध Feels Yeah